हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छे से चल रही होगी। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रेल मंत्री ने कौन सा चौंकाने वाला फैसला किया है, आपके हिसाब से ये सही है या गलत, इसका निर्णय आप लोग लास्ट में लेंगे। तो आइए चीजों को बेहतर तरीके से जानने का प्रयास करते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, रेलवे में सालों से चली आ रही यह परंपरा खत्म, रेल मंत्री ने लिया चौंकाने वाला फैसला। इसके बारे में हम विस्तार से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं और आप रेलवे की पल पल की अपडेट चाहते हैं तो प्लीज नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन होगा, इसको दबा के प्लीज हमारी फैमिली से जुड़ जाइए और सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए आइए चीजों को और अच्छे से जानेंगे, लेकिन उससे पहले हर एक वीडियो में एक सवाल आपसे हम पूछते हैं जो आपके दिमाग की बत्ती को जला के रख देता है। दिए गए सवाल का उत्तर अगर आप कमेंट बॉक्स में सबसे पहले लिखते हैं तो अगली वीडियो में आपका नाम सबसे पहले लिया जाएगा। पिछले सवाल का सही और परफेक्ट आंसर जो दिया था वो सुमन सक्सेना नाम की बच्ची ने दिया था। सही जवाब था 113 और, और 23, दोनों ही सही आंसर थे। सबसे पहला उत्तर इस बच्ची का आया था। आपके सामने सवाल है, can you find the mistake, दिए गए विकल्प में ये ये आपके पास सवाल है, इसका सही जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। तो आइए अब जान लेते हैं कि पूरी कहानी क्या है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने रेलवे मिनिस्ट्री का पद संभालने के बाद कई नए फैसले लिए हैं। इनमें से कुछ यात्रियों के हित में है तो कुछ कर्मचारियों के फायदे के। इनमें से कुछ फैसलों ने लोगों को चौंका भी दिया है। रेल मंत्री ने हाल ही में ऐसा एक फैसला लिया जिसने लोगों को काफी परेशान किया, जिसमें इन्होंने रेलवे में सालों से चली आ रही सामंती प्रथा को खत्म करने का निर्णय लिया। रेल मंत्रालय और देश भर के रेलवे जीएम ऑफिस में आरपीएफ जवान की तैनाती रहती है। इस जवान का काम सिर्फ सैल्यूट देना होता है। अंग्रेजों के जमाने से चली आ रही है परंपरा। भारतीय रेलवे में यह परंपरा अंग्रेजों के जमाने से चली आ रही है, लेकिन रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने इसे सामंती प्रथा मानते हुए बंद करने का आदेश दे दिया है। आपको बता दें कि रेलवे के आला अधिकारी सैल्यूट को रुतबे से जोड़ते हैं। दरअसल रेल मंत्रालय में रेल मंत्री और बोर्ड के मेंबर के लिए अलग गेट होता है, उसी पर आरपीएफ को सैल्यूट देने वाला जवान विशेष वर्दी में तैनात रहता था। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे फिर से फिर शुरू हो सकती है छूट। यही व्यवस्था रेलवे के सभी जोनल ऑफिस में होती है, लेकिन पिछले कुछ दिनों इसे तत्काल प्रभाव से खत्म कर दिया गया। दूसरी तरफ भारतीय रेलवे में सीनियर सिटीजन को टिकट पर मिलने वाली छूट को फिर से शुरू करने पर विचार किया जा रहा है। छूट बहाल नहीं करने पर रेलवे को पिछले दिनों आलोचनाओं का शिकार होना पड़ा था। सूत्रों के अनुसार टिकट की कीमत में फिर से छूट देने के लिए रेलवे उम्र सीमा के मानदंड में बदलाव कर सकती है। उम्मीद की जा रही है सरकार रियायती किराए की सुविधा 70 साल से ज्यादा उम्र वाले लोगों के लिए उपलब्ध कराए। पहले यह सुविधा अट्ठावन वर्ष की महिलाओं और 60 वर्ष की आयु पूरी कर चुके पुरुषों के लिए थी। तो ये बड़ी अपडेट है जो आपको जानना चाहिए। अब आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं इस पर आपकी क्या राय है और हमारे सवाल का जवाब भी जरूर दें। धन्यवाद।